जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद।
मैं तमाम अपनी बहनों को कहती हूँ, मात्र देश का तानाशाह ही आपकी परीक्षा नहीं ले रहा। एक दो डिग्री टेम्परेचर में पंद्रह दिन से जो मेरी बहनें बैठी हैं उसकी परीक्षा खुदा भी ले रहा है कि कितनी मजबूत है हमारी बहनें, वो ताकत दे रहा है। हमारी परीक्षा वो भी ले रहा है ताकि हम इस मजबूती में इस तानाशाह के सामने टिकी रहे। हमारा भाई पंद्रह दिन से कुछ खाया नहीं है,
जैनुल जैनुल जैनुल
पंद्रह दिन से इस बाप ने खाया नहीं है। अभी मेरे भाई मुझे कह रहे थे आप आई हैं कुछ नाश्ता करके जाइएगा। भाइयों से कहा है जिस दिन भाई नाश्ता करेगा उस दिन करूंगी, यहाँ पर आकर भाई के साथ नाश्ता करूंगी। आप अकेले नहीं हैं। इससे पहले एक चौक पर मिलकर आई हूं अपनी बहनों से, तीन लाख लोगों ने सीधा प्रसारण देकर अपना समर्थन आपको दिया है और ये संदेश भेजा है कि इन्हें जाकर बता दीजिए कि आप अकेले नहीं हैं, आपके साथ पूरा हिंदुस्तान खड़ा हुआ। सलमान जी यहाँ पर है, अखलाक भाई, दानिश भाई, मेरे साथ नाजिम भाई, अनवर भाई जामा मस्जिद से आए हैं, हमारे आबाद भाई और मेरी बहन जामा मस्जिद से पार्षद है सुल्ताना आबाद जी। लगातार जामा मस्जिद में मीटिंगें हो रही हैं। हमारी महिलाओं ने कल से हमें घेरा हुआ है और हमें बार बार कहा कहीं और जाओ ना जाओ, शाहीन बाग में जो बहनें बैठी एक बार में लाओ उन्हें। और हम दो नहीं हैं, हजारों बहनें ने अपनी दुआएं आपके लिए भेजी है। इस कड़कती ठंड में क्या मांग रहे हैं हम?
आजादी।
किससे आजादी चाहिए? तानाशाह सरकार से आजादी मांग रहे। आजादी इतना खूबसूरत शब्द है, इतना खूबसूरत शब्द है, लेकिन इन्होंने उस आजादी के शब्द को तड़ोड़ मरोड़ के भी तार तार करना शुरू कर दिया है। मांगी आजादी, सौ साल देश गुलाम रहा, इस मिट्टी के अंदर किसका खून नहीं है। और जब इस तरीके से तानाशाह सरकारें आती हैं और बहनें अपना घर परिवार की जिम्मेदारी, बच्चों की जिम्मेदारियों के साथ साथ जब यूं निकलती है तो तानाशाह को समझ जाना चाहिए कि रजिया सुल्ताना, अरुणा आसफ अली इन्हीं में से बनकर निकलने वाली है। आपको ललकारेगी, आपको ललकारेगी। अगर ये आंदोलन नहीं हो तो घर में होंगे। कल एक एन डी टी वी में बहुत भावुक कर देने वाली तस्वीर किसी ने डाली कि सर्द हवाएं हैं और नीचे लिखा जो घर में बैठे हैं खिड़कियां बंद कर लीजिए, हवाएं आ रही हैं, और वही आपकी तस्वीर डाली हुई थी, वही आपकी तस्वीर डाली हुई थी। उन सबको अंदर तक वो एक वाक्य हिला गया कि सर्दी में सब कुछ छोड़कर इतने दिनों से किसके लिए बैठी है? अपने लिए नहीं, देश के लिए बैठे। लेकिन माफी चाहूंगी, बुरा मत मानिएगा, ये मुझ मेरा नजरिया है, शायद इसको आप कैसे देखेंगे मालूम नहीं, पर मैं अपने नजरियों को रखना चाहती हूं। जब इस तानाशाह ने कश्मीर की तरफ नजर उठाई थी, तीन सौ सत्तर धारा लगाकर उसके तीन टुकड़े करके वहां राष्ट्रपति शासन लगाकर एक एक को जेल में डाल दिया, आवाजें बंद कर दी है, तब हम खामोश रहे। हमें लगा ये तो कश्मीर का मामला है, हमें क्या फर्क पड़ रहा है, खामोश रहे। तानाशाह कहां पहुंचा? तानाशाह असम पहुंच गया। असम जब पहुंचा हमें लगा ये तो असम है, ये एन आर सी की आड़ में जो उन्नीस लाख के करीब लोगों को एन आर सी की लाइनों में लगाकर अपनी नागरिकता साबित करने को कह रहा है, ये मात्र असम तक रहेगा। उन्नीस लाख लोगों को चिन्हित किया गया। हम खामोश रहे। लेकिन जब देश की पार्लियामेंट में नागरिकता कानून आया, धर्म के आधार पर आया, संविधान को तार तार करके आया, तब हमें समझ आई ये आग तो मेरे घर तक पहुंच रही है, तब हम जागे। लेकिन अगर हम पहले जाग गए होते तो शायद ये सरकार या सत्ता में ना होती, ये तानाशाह सरकार में ना होते। लेकिन हम नहीं चाहते थे। लेकिन देर नहीं हुई है। जब हम चौदह का चुनाव लड़ रहे थे तब ये असम में कहते थे, लंबे समय तक कांग्रेस की सरकार रही, ये कहते थे कि कांग्रेस ने घुसपैठियों को बांग्लादेश पाकिस्तान की सरहदों से देश में बसाया है। तब ये क्या कहते थे? ये सारे घुसपैठिए हैं। लेकिन जब चुनाव जीत गए तब क्या हुआ? तब घुसपैठिए नहीं, फिर कहा ये सारे शरणार्थी हैं। जब सत्ता में आ गए तो सब शरणार्थी हो गए। उसके बाद क्या हुआ? शरणार्थी होने के बाद पार्लियामेंट में नागरिकता कानून लेकर आए। ये तीसरा कदम था। नागरिकता कानून पे मैंने नहीं, देश का गृह मंत्री कौन है, उसने हमें बताना शुरू किया और हमने उसे सुना। उसने क्या कहा? उसने कहा नागरिकता कानून तो पहला कदम है और उस नागरिकता कानून में हिंदू, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, पारसी, इनको नागरिकता कानून के मुताबिक अब देश की नागरिकता दी जाती है। लेकिन एक कौम को क्यों छोड़ दिया, या देश सड़कों पर पूछ रहा है। क्या दुश्मनी है संघ भाजपा की उस एक कौम से, ये बता दीजिए, क्योंकि इस देश की मिट्टी में जितना खून हमारा है उतना खून इनका भी मिला हुआ है। बताइए तो सही, नहीं बताते हैं कि क्यों आपने उस एक कौम को छोड़ दिया। आज अलका लांबा हिंदू है, दादा कहाँ पैदा हुए? पाकिस्तान में। मेरे दादा पाकिस्तान पैदा हुए, मेरे पिता पाकिस्तान पैदा हुए, देश का बंटवारा हुआ, दादा और पिता मेरे हिंदुस्तान आए और उन्होंने हमें बताया, हम नहीं पैदा हुए थे, हम हिंदुस्तान में पैदा हुए। बताया, मेरे दादा ने बताया, मेरे पिता आज तक बताते हैं, हम अकेले नहीं आए थे। जब देश का बंटवारा हुआ, धर्म के आधार पर हुआ, तब वहां पर बहुत से पाकिस्तान परिवारों ने हिंदुस्तान चुना और देश में हमारे साथ आए थे। ये मेरे दादा ने मुझे बताया। लेकिन आज आज आपका नागरिकता कानून एन आर सी लागू होगा तो क्या होगा? पूरा देश लाइनों में लगेगा, एक सौ तीस करोड़ का, चालीस करोड़ का देश लाइनों में लगेगा। ये हम नहीं कह रहे, ये तानाशाह कह रहा है। एक इंटरव्यू में कहा, क्या कहा इंटरव्यू में? जब इंटरव्यू से देश के गृह मंत्री अमित शाह से पूछा कि अमित शाह जी, लोगों के पास आधार है, लोगों के पास वोटर I D card है, लोगों के पास पासपोर्ट अगर है, तो उन्हें फिर भी क्या नागरिकता कानून में लाइनों में लगना पड़ेगा? उन्होंने खुद कहा कि Aadhaar, voter I D card, passport और इसको मिक्स मत करिए, वो अलग चीज है, वो अलग बात है, ये अलग बात है। वो अलग बात को समझने के लिए आज देश सड़कों में है, वो अलग बात क्या है वो हम जानना चाहते हैं आपसे। अगर अलका लांबा जो समझी है, जो अपनी बहनों को समझा रही है, अगर वो गलत है तो चुनौती देती हूँ, बुला लीजिए पार्लियामेंट का ज्वाइंट सेशन, एक दिन के लिए, एक घंटे के अंदर झूठ साबित कर दीजिए हमें कि हम जो कह रहे हैं वो झूठ है। एन आर सी में क्या होगा? आधार की लाइनों में देश लगा या नहीं लगता? नोटबंदी में देश लाइनों में लगा या नहीं लगा? एन आर सी में भी देश का हर एक नागरिक, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, पारसी, सब लाइनों में लगेंगे। फिर क्या होगा? सुनिए, फिर क्या होगा? लाइनों में लग गए, अलका लांबा के दादा पाकिस्तान से आए, पिता पाकिस्तान से आए, लेकिन अलका लांबा के पास नागरिकता साबित करने के लिए मेरे सिख, बौद्ध, जैन, पारसी भाइयों के पास अगर साबित करने के लिए कागज नहीं हुए तो क्या होगा? चिंता नहीं है, नागरिकता कानून में हमें तो नागरिकता मिल जाएगी, हम भारत के नागरिक रहेंगे। लेकिन इस करोड़ों में एक सौ तीस करोड़ में जो तीस करोड़ हमारे मुस्लिम भाई बहन है जिसे नागरिकता कानून में बाहर रखा हुआ है, अगर वो लाइन में लगेगा, उसके पास कागज नहीं हुए, वो अपनी नागरिकता नहीं साबित कर पाया, क्योंकि कहीं बाढ़ आती है, कहीं आग लगती है, कहीं भूकंप आता है, बहुत से लोग अभी भी गरीबी रेखा से नीचे है, अपने कागज क्या कुछ भी संभालने के लिए छत नहीं है, उनका क्या होगा? इस कानून के मुताबिक आपको घुसपैठिया साबित किया जाएगा, क्योंकि आप नागरिकता साबित नहीं कर पाएंगे। कानून में आपके लिए जगह नहीं रखी और आपको घुसपैठिया बताकर एक एक को इस देश से बाहर निकालने की एक प्रक्रिया अगले चार सालों में शुरू हो जाएगी। ये काम पिछली बार भी किया जा सकता था, चौबीस में भी किया जा सकता था, आते ही शुरू इसलिए किया क्योंकि इस पूरी प्रक्रिया में लंबा समय लगेगा, चार साल इनके पास है, इसी साल सरकार में आए, इसलिए इस प्रक्रिया को अच्छे तरह कर पाएंगे। एक एक को बांग्लादेशी, पाकिस्तानी घुसपैठिया बताकर बाहर करने की प्रक्रिया अगले चार साल चलेगी। और क्या है इसके अलावा कुछ हो तो बताइए ना, चुनौती दे दे। और अगर जो अलका लांबा कह रही है, जो हमारे भाई सलमान ने कहा, हमारे अखलाक भाई ने कहा, दानिश सब ने कहा है, अगर वो सच है तो आपको झुकना होगा, आपको काला कानून, नागरिकता कानून वापस लेना होगा। ये हम कहने के यहाँ पर आए हैं, ये कहने हम लोग यहाँ पर आए हैं, वापस लेना होगा। देश का तानाशाह बाईस दिसंबर को रामलीला मैदान आए थे। मेरी विधानसभा चांदनी चौक की विधायक हूँ, जामा मस्जिद में हर रोज दुआएं कर रहे हैं इस देश के लिए इस मस्जिद से। सोचा तानाशाह दिल्ली के चुनाव है, चुनावी सभा करने आए हैं, भाजपा के नेता बनकर आए हैं, लेकिन वो तानाशाह हमारा प्रधानमंत्री भी है। ये हमारा दुर्भाग्य है कि एक तड़ी पार देश का गृह मंत्री है और एक आदमी।
मोदी तेरी तानाशाही, मोदी तेरी तानाशाही
नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
अमित शाह तेरी गुंडागर्दी
नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
अमित शाह तेरी गुंडागर्दी
नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
मोदी तेरी तानाशाही
नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
जोर जुल्म की टक्कर में
संघर्ष हमारा नारा है,
संघर्ष हमारा नारा है।
जोर जुल्म की टक्कर में,
संघर्ष हमारा नारा है।
जोर जुल्म की टक्कर में,
संघर्ष हमारा नारा है।
हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई,
आपस में है भाई भाई।
हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई।
एक मिनट, अपने मोबाइल की वो लाइट सब जला दीजिए, फ्लैश लाइट।
बहुत बहुत शुक्रिया। मैं कहूंगी, भारत की राजधानी दिल्ली में बैठी हैं आप, तानाशाह की सरकार उत्तर प्रदेश में भी है। बीस करोड़, आधा हिंदुस्तान वहां बसता है हमारा। किस तरह की ज्यादतियां हो रही हैं, पुलिस के डंडे पर एक सौ चौवालीस धारा लगाकर लोगों की लोकतंत्र में उठ रही नागरिकता कानून के खिलाफ आवाजों को दबाने के प्रयास किए जा रहे हैं, इंटरनेट बंद किए जा रहे हैं, लेकिन लोग किसी तरह वीडियो बना बना कर हम तक पहुंचा रहे हैं। इनकी ज्यादतियां जो लोगों के साथ हो रही है दिखा रहे हैं। मात्र डेढ़ साल की एक बच्ची है, मात्र डेढ़ साल की बच्ची, उसका उसके मां और पिता को आज तिहाड़ जेल में डाल दिया है। वो बच्ची भी आज इस पूरे आंदोलन, इस आवाज में उसकी भी कुर्बानी को कोई भूल नहीं सकता, जिसकी डेढ़ साल की बच्ची, दूध मुंह बच्ची को जो छुड़वा दिया। मैं आप सभी से कहूंगी, हर आंदोलन ने कुर्बानियां मांगी है, त्याग मांगा है। आज मेरे भाई और आप त्याग दे रहे हैं, बहुत लोगों ने कुर्बानियां भी दी है, इस देश को भी आजादी कुर्बानियां देकर मिली है। आज आज एक ऐतिहासिक दिन है हम सबके लिए। आज कांग्रेस का स्थापना दिवस था। सुबह सुबह श्रीमती सोनिया गांधी जी, हम सब ने कांग्रेस के एक सौ चौंतीस पैंतीसवें साल में एक एक इतिहास का पन्ना पलटना शुरू किया तो पता लगा ये इतिहास त्याग और बलिदान पे लिखा हुआ है। बापू का सीना चीरकर जिसकी गोली गई थी, वो गोली नथुराम गोडसे और संघ की गोली थी, जिसकी पूजा आज की जा रही है। आज आप सभी से कहूंगी, तानाशाह आए थे बाईस दिसंबर को रामलीला मैदान में आए थे। नजर थी कि कुछ ऐसा कहेंगे, कुछ ऐसा भरोसा दिलाएंगे कि ये जो देश चल रहा है वो आग बुझेगी और देश असली मुद्दों पर, बेरोजगारी, महंगाई, भ्रष्टाचार, महिला सुरक्षा, गिरती अर्थव्यवस्था पे चर्चा कर पाएगा। आए नरेंद्र मोदी जी, प्रधानमंत्री जी आए थे, लेकिन क्या कहा? कहा ये जितने लोग आपको दिख रहे हैं ये सारे कांग्रेस के इशारे पर हैं। उन्होंने ये भी कहा ये सब अर्बन नक्सली है। हम सबको नक्सलवाद बता दिया, हम सबको देश के लोगों को दंगाई बता दिया।
और चीख चीख कर चीख चीख कर कहा, झूठ झूठ, ये झूठ है, ये झूठ है, ये झूठ है, ये देश की सड़कों पर आवाम झूठ है, इसकी आवाज झूठ है, लेकिन सच क्या है ये भी तो बता दीजिए। उन्होंने कहा हमने कभी भी एन आर सी का जिक्र नहीं किया है। जैसे ही उन्होंने ये कहा प्रधानमंत्री जी ने, लोगों ने राष्ट्रपति जी का भाषण पढ़ना शुरू कर दिया कि लोकसभा राज्यसभा के ज्वाइंट पार्लियामेंट सेशन में जब राष्ट्रपति जी मेरी सरकार कहकर बात कर रहे थे, तब उन्होंने जिक्र किया है कि एन आर सी देश में आएगा। देश का गृह मंत्री कोई सड़क छाप चलता फिरता गुंडा नहीं है, देश का गृह मंत्री है। कोई सड़क छाप चलता फिरता गुंडा, मवाली, दंगाई,
डेढ़ लाख लोग देख रहे हैं फिलहाल।
ये गृह मंत्री के बारे में बताया आपने मुझे। मैं तो ये सोच रही थी ये गृह मंत्री नहीं होगा, पर आप कह रहे हैं जो मैंने परिचय दिया वो देश के गृह मंत्री का परिचय है। बहुत बढ़िया। अब उन्होंने बार बार कहा, आप देखिए कदम, हम नागरिकता कानून लेकर आए, अगला कदम एन आर सी है। ये बार बार कह रहे हैं, किसे गुमराह कर रहे हैं? मैं अपनी बहनों को मात्र कहूंगी, अपने भाइयों को कहूंगी, सलाम करती हूं आपको। ये बहनें दिन रात घर परिवार की जिम्मेदारियों के साथ साथ बच्चों की जिम्मेदारियों के साथ, जब एक और दो डिग्री टेम्परेचर है, जब लोग कहते हैं खिड़कियां बंद कर लीजिए हवाएं ठंडी आ रही हैं, उस दौर में ये बहनें बैठती और भाई ताकत बनकर पीछे खड़े हुए हैं। हमारे कपड़ों पे बात हुई। कल मेरी बहन सुल्ताना आबाद जी, इन्होंने मुझे देखा कि मैं भाषण देती हूँ तो हम हिंदू अपने हिसाब से जब पहनते हैं तो दस बार पल्लू जो है वो सिर से गिरता रहता है। इन्होंने मुझे अच्छी तरह पहना दिया कि अब बात करो, अब ये गिरेगा नहीं। और इतने समय पे ही याद आ गया, अरे इसको देखकर अब लोग कह रहे हैं अलका लांबा ने धर्म परिवर्तन कर लिया, कपड़ा बदलते ही। सोशल मीडिया में कल से तस्वीरें आ रही हैं। मैंने सुल्ताना बाजी को कहा, मुझे अब समझ आ रहा है, इनके कपड़ों से पहचानिए ये कौन से कपड़े की बात कर रहे हैं। सब लोगों ने अपने पहनावे, अपने कपड़े बदलने शुरू कर दीजिए और वो देखिए बिंदी भी है और हिजाब भी है। पहचानिए वो हिंदू है या वो मुसलमान है, वो कौन है, पहचानिए मोदी जी। मैं माफी चाहूंगी आप सभी से, आपके साथ अभी जामा मस्जिद में एक बुजुर्ग सभा कर रही थी, दो लाइनें पढ़ते पढ़ते आंसू आ गए, दिल को हिला कर रख दिया उन्होंने कि कुर्बानियां दी हैं, जाना चाहते जामा मस्जिद आपके विधायक हो। जब बंटवारा हुआ धर्म के आधार पर, पाकिस्तान चुन सकते थे पर हिंदुस्तान चुना और ये पूछा यही हमारी गलती है। बोला नहीं, मत करिए अपनी ईमानदारी पर, अपनी देशभक्ति पर शक। इन तानाशाहों को, इन दंगाइयों को, इन संगियों को आपको कोई सबूत जवाब देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज हिंदुस्तान आपकी गवाही, आपके बलिदान क्यों की गवाही आप चीट चीट कर देश दे रहा है कि आपका कितना बलिदान है। आपको इनसे सर्टिफिकेट की कतई भी जरूरत नहीं है। देश आवाज उठा रहा है। आज मैं बहनों को कहूंगी, पूछ रही थी मैं अपनी दूसरी बहनों से, कब तक बैठेंगी? कुछ देर के लिए आई हूं, बात कर रही हूं, हाथ बर्फ हो रहे हैं, कब तक बैठेंगी?
N R C वापस नहीं लेंगे हम, तब तक यहाँ से नहीं हटेंगे।
ये हिम्मत टूटे नहीं, जब जब जरूरत होगी। मैं आप सभी को कह रही हूं, ये शांतिपूर्वक हो रहा है या नहीं हो रहा सब कुछ?
एक लाख बीस हजार लाइव चल रहा है, एक लाख बीस हजार आदमी देख रहे हैं, एक लाख।
किसी के पास हथियार है या हम सब निहत्थे हैं? हमारी ताकत क्या है? हमारी ताकत लोकतंत्र में हमारी आवाज है, हमारी एकता है, हमारा यहाँ खड़ा होना और हमारी बहनों का घर छोड़ के बैठना हमारी ताकत है।
इन सर्द हवाओं में पहाड़ों की पहाड़ की तरह हम यहाँ खड़े हैं। अल्लाह ने हमें कुव्वत दी है, इंशाअल्लाह रहेंगे, फतेह हासिल करके रहेंगे, चाहे हमें कितना भी वक्त क्यों ना गुजर जाए।
इंशाअल्लाह।
मर जाएंगे, मिट जाएंगे,
बिल्कुल मर जाएंगे, यहाँ से नहीं हटेंगे, या तो एन आर सी वापस कराएंगे या यहाँ दम तोड़ेंगे।
जिंदाबाद जिंदाबाद।
कितनी बंदूक वो चलाएंगे, उनकी कमी पड़ जाएगी, ये सांसें कम नहीं पड़ेगी।
Very good very good very good. बोलने बोलने दो, आज आज मत रोको किसी को, आप बोलने दो। बिल्कुल बिल्कुल।
मैं मोदी जी से बोलना चाहूंगी कि एक रात, एक रात बस हमारे साथ यहाँ आकर दिखा दीजिए।
हाँ।
पूरी रात जो मेरी बहनें इतने छोटे छोटे बच्चों के साथ यहाँ गुजार रही हैं वक्त, एक रात हमारे साथ आके दिखा दीजिए।
देखिए, माफी चाहूंगी, ये बहन मेरी कह रही है प्रधानमंत्री जी एक रात एक दिन के लिए आ जाइए। मेरी बहन उसके लिए छप्पन इंच का सीना चाहिए होता है, यहाँ आने के लिए छप्पन इंच का सीना चाहिए, वो नहीं है, इसलिए वो नहीं आएंगे। ये जो भाई आ रहे हैं,
वो हमें दिख रहा है, वो हमारे हिंदुस्तान की महिलाओं से लड़ रहे हैं, तो हम क्या उम्मीद रख सकते हैं।
वो हिंदुस्तान की महिलाओं से लड़ रहे हैं, वो ट्रिपल तलाक में आपकी तो चिंता करते हैं, पर गुजरात की बहन की चिंता नहीं करते हैं। वो बहन न्याय मांग रही है, वो बहन न्याय मांग रही है। पहले तो मानते ही नहीं थे कि वो उनकी पत्नी है या वो शादीशुदा है। ये तो जब देश के प्रधानमंत्री बनने आए, लोकसभा का चुनाव लड़ने आए, नामांकन भरने लगे, तो ये शर्त पता लगी कि झूठी जानकारी देने पर और या अधूरी जानकारी देने पर आपका नामांकन मोदी जी रद्द हो सकता है। उस डर से आपने ये स्वीकारा कि आप शादीशुदा हैं और आपकी पत्नी भी है जो आज भी अकेली गुजरात में अपने हक और अधिकार, अपने सम्मान और जगह के लिए लड़ रही है। माँ हूं, बाईस साल का मेरा बेटा है, अभी ग्रेजुएशन की कानून की पढ़ाई कर रहा है। माँ हूं, इसीलिए जब जामिया के अंदर घुसकर हमारी मासूम बच्चों के ऊपर पुलिस ने लाठियां बरसाई, उनके हाथ पैर तोड़े, माँ के साथ पिता का भी सीना पसीजा था, खून खौल रहा था कि हमारे बच्चों के ऊपर आप इतनी तानाशाही पुलिस घुस के मार रही है, वो बर्दाश्त नहीं था हमसे और वो बर्दाश्त भी नहीं करेंगे। कोई माँ बाप अपने बच्चे पे राज नहीं आने देंगे। और आज जिस भारत माता के नारे ये लोग लगाते हैं, आज वो भारत माता भी ये सब हालात देखकर, हिंदुस्तान को चलते हुए देखकर रो रही है। वो भारत माता भी आज रो रही है। मैं आप सभी को कहूंगी, हिम्मत बनाए रखिएगा। मात्र जामा मस्जिद से यहां तक बहुत पहले आ सकती थी, पंद्रह बीस दिनों से भाई भूखा है, आप इतनी ठंड में सब छुप कर बैठी हैं। सिर्फ एक मकसद से नहीं आई कि अगर यहाँ आऊंगी तो कहा जाएगा राजनीति कर रही है, लेकिन हमारी महिलाएं जामा मस्जिद की रोज आपको टीवी पर देखकर रोज सुल्तानाबाद बहन और मुझे कहती थी आप यहाँ आओ ना आओ, शाहीन बाग जाना, हमारी बहनों को हिम्मत देने जाना। आज मेरे भाई दानिश भाई, अखलाक भाई, इन्होंने कहा आप आइए, आप आइए, आपके आने से हमारी बहनों को ताकत मिलेगी। मुझे नहीं मालूम कितनी ताकत मैं आपको देकर जा रही हूँ, पर ताकत लेकर जरूर जा रही हूँ कि हिंदुस्तान में कहीं जरूरत पड़ेगी, जहां जहां हमारी बहनें, हमारे भाई इस लोकतंत्र के अधीन इस नागरिकता खिलाफ कानून के खिलाफ आवाजें उठाएंगे, पूरी कांग्रेस, मैं, मेरा परिवार आपके साथ खड़ा है। अभी अभी मेरा भाई ट्विटर पर दिखा रहे हैं, प्रियंका गांधी को डिटेन कर लिया गया है उत्तर प्रदेश में। वो एक परिवार को जिसने कुर्बानी दी है इस पूरे आंदोलन में, उसे मिलने जा रही थी, उसके जख्मों पे मलहम की जाकर मिल लेती हूँ, जो चला गया वो नहीं आएगी। वहां पर पुलिस ने उत्तर प्रदेश में भाजपा की पुलिस ने प्रियंका गांधी को डिटेन कर लिया। दो तीन दिन पहले राहुल गांधी जी और प्रियंका जी मेरठ जा रहे थे, वहां जाने से रोक लिया है कि कहीं हम यहां तक पहुंचकर, और आज भी यहां आने की खबर अगर मैं कहीं बताकर आती तो शायद मुझे भी नहीं आने दिया गया होता। आने के बाद आज Facebook पे तीन लाख से अधिक लोग आपको सुन रहे हैं और आपकी आवाज को आगे बढ़ा रहे हैं, क्योंकि आज आज हमारा हथियार क्या है? ये हमारा हथियार है। आज मीडिया मात्र एक दो चैनल के अलावा कोई भी हिंदुस्तान की ये सच्चाई दिखाना नहीं चाहता है। जो समर्थन में खड़े हैं वो भगवा लिए खड़े हैं, जो नागरिकता बिल के समर्थन में खड़े, मोदी शाह जी ने अपने नेताओं को बुलाया, अपने सांसदों को बुलाया और बोला कहां घरों में घुसे हुए हो, लो भगवा झंडा, समर्थन में रैलियां करो। रैलियां कर रहे हैं, फ्लॉप रैलियां हो रही है, फ्लॉप रैली हो रही है। एक तरफ भगवा है और दूसरी तरफ दूसरी तरफ देश का तिरंगा है। देख लीजिएगा आप, झारखंड का चुनाव था, नागरिकता कानून जब लाए झारखंड का चुनाव था, वही झारखंड जहां पर आपके खाने के पतीलों में झांका गया था, लोगों पर हमले जब हुए उनकी बेल करवाने झारखंड में इनके केंद्रीय मंत्री गए थे, उन्हें गले में हाथ डालने इनके मंत्री गए थे। ये एक पतीलों में झांका, उसके बाद हमारे पहनावों पर आए और आज नागरिकता कानून में आप हम सबको घुसपैठिया बता रहे हैं। परिणाम आ गए ना झारखंड के, जो भगवा था उसका सफाया होना देश में शुरू हो गया है और तिरंगा, देश का तिरंगा वो लहराना शुरू हो गया। इनकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। मैं आपको कहती हूँ, शांतिपूर्वक तरीके से कड़कती ठंड में श्रीमती सोनिया गांधी जी, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी, प्रियंका गांधी जी, राहुल गांधी जी, हम सब राजघाट गए, आज भी गए और शपथ दोहराई कि हम इस लड़ाई में देश में जो भी आवाजें देश में उठेंगी, कांग्रेस की अध्यक्ष श्रीमती सोनिया गांधी जी और कांग्रेस पूरी तरह से हर उठ रही आवाज के पीछे ताकत बनकर खड़े हैं और यूं ही खड़े रहेंगे। हमारे मुख्यमंत्री चाहे वो पंजाब के हो, हरियाणा, हमारे राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, हमारे कांग्रेस के मुख्यमंत्रियों ने बिल्कुल इस बात को इजहार कर दिया है कि हम अपने अपने कांग्रेस शासित राज्यों में एन आर सी और नागरिकता कानून लागू हरगिज नहीं होने देंगे। ये एक आवाज में कह दिया है।
नहीं होने देंगे, नहीं होने देंगे।
मैं हाथ जोड़कर दिल्ली के मुख्यमंत्री से भी निवेदन करना चाहूंगी, गुजारिश करना चाहूंगी, ऐलान में देर मत करिए। अगर आप इस तरफ खड़े हैं तो ऐलान कर दीजिए कि दिल्ली में भी एन आर सी और नागरिकता कानून नहीं हम लोग लागू करेंगे। मैं उन्हें कहना चाहूंगी, हमारे बच्चे आपको जामिया विश्वविद्यालय में इंतजार कर रहे थे, हमारे बच्चे आपका अस्पतालों में इंतजार कर रहे थे, हमारी बहनें यहाँ इंतजार कर रही है, लेकिन आप नहीं आ रहे हैं। आप मत आइए, लेकिन ऐलान कर दीजिए कि कांग्रेस शासित राज्यों की तरह दिल्ली में भी नागरिकता कानून एन आर सी हरगिज लागू नहीं होने देंगे। हम आपकी तरफ से कहते हैं। मैं आप सभी से यही कहूंगी, दिल्ली का चुनाव अगले महीने है, राजनीति हावी होगी, ध्रुवीकरण किया जाएगा, क्योंकि जब जब ध्रुवीकरण होता है लाभ उन्हें होता है। एक तरफा इधर हो जाओ, एक तरफा मत बचिएगा। आप मुस्लिम हैं, मैं हिंदू हूँ, सिख ईसाई सब इस लड़ाई में हम एक साथ हैं कि जो देश जल रहा है, जो आग है, वो आग सबको जो है अपनी लपेटे में लेना शुरू कर दिया है। आप सभी को कहूंगी, ये हिम्मत खुदा से दुआ करती हूँ, रोज जामा मस्जिद जाती हूँ, सुबह मंदिर भी गई, गुरुद्वारे भी गई, चर्च भी गई। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मस्जिदों में आपके लिए दुआएं हो रही है। मैं आपको यकीन दिलाती हूँ, हर मंदिर की घंटी आपके लिए बज रही है, हर गुरुद्वारे के अंदर आपके लिए जो कीर्तन हो रहे हैं, हर चर्च में आपके लिए दुआएं हो रही हैं, क्योंकि यही अनेकता में एकता। पहचान क्या है? हमारे धर्म अलग है, हमारी भाषाएं अलग है, हमारा पहनावा अलग है, हमारा खान पीन अलग है, लेकिन उसके बावजूद भी हम सब हम सब हम सब हम सब आवाज दो, आवाज दो, आवाज दो।
Alka ji, public wants you to continue.
मैं अपनी दीदी का इंटरव्यू देख रहा था, कैसे बलात्कारियों को ललकार रही थी, और इन्होंने ये भी कहा अगर मेरा बेटा होता ना उसको भी सजा देती, लेकिन ये लोग, ये चोर, देशद्रोही, ये समझेंगे नहीं ऐसे।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैं सोचा कि मैं टीवी पे कैसे घुसूं कि वहां जाके अपनी बहन का साथ दूं, लेकिन अब वो दिन आ गया कि अब मैं अपनी बहन का साथ दूंगा।
भाई ने जो जिक्र किया है, उन्नाव की हमारी एक बेटी, बलात्कारी कौन था? भाजपा का विधायक कुलदीप सिंह सेंगर। क्या हुआ था? मात्र एक हथियार था, Facebook, सोशल मीडिया। वहां से उन्नाव से बात आई कि पूरा परिवार भाजपा के मुख्यमंत्री, अब ढोंगी कहूंगी, योगी नहीं कहूंगी, उसके उसके घर के बाहर बैठा है, उसके एक विधायक ने बलात्कार किया है, पुलिस एफ I R नहीं कर रही है। लेकिन पुलिस क्या हुआ? अगर मुख्यमंत्री आपकी अपनी औलाद होती, उस बेटी का दर्द आपको समझ आता जिसके पिता आपके दरवाजे पर बैठे थे, बेटी के बलात्कारियों के खिलाफ, आपके नेता के खिलाफ न्याय के लिए बैठे थे। क्या हुआ था? अंदर बुलाकर बेटी के सिर पर हाथ नहीं रखा। भाजपा के मुख्यमंत्री ढोंगी आदित्य ने हाथ नहीं रखा। क्या किया? पुलिस बुलवा ली। जब पुलिस आई तो क्या हुआ? बाप, बेटी, चाचा और हमारी पीड़ित बेटी को थाने ले गए। क्या हुआ? एफ I R होगी? नहीं हुई। क्या हुआ? रात भर पुलिस हिरासत में उन्नाव की बेटी जो बलात्कार की पीड़ित है, उसके पिता को रात भर पीटा गया और सुबह पिता ने दम तोड़ दिया।
शर्म करो, शर्म करो।
उसके बाद उस बेटी का वीडियो हम तक पहुंचा। बोला पिता अपनी बेटी को न्याय नहीं दिला पाया, पुलिस हिरासत में उसे मार डाला गया है। जब हमने दबाव बनाना शुरू किया, उसके बाद एफ I R हुई और भाजपा का विधायक कुलदीप सिंह सेंगर हिरासत में लिया गया। लेकिन उसके बाद क्या हुआ? बेटी का दबाव बनाया कि मामला वापस ले लो, वो भाजपा का विधायक है, देश दिल्ली में उसकी सरकार है, बेटी बचाओ का नारा तो जुमला था, लोग महिलाओं के वोट लेने के लिए लिया था। क्या हुआ फिर? ट्रक से बेटी और उसके चाचा का एक्सीडेंट करवाया गया, बेटी, उसका वकील, सब आप देखिए ऑल इंडिया मेडिकल इंस्टीट्यूट के ट्रॉमा सेंटर वेंटिलेटर पर आ गए। लगा ये खत्म हो गई लड़ाई, लेकिन बेटी जिंदा बच गई।
शेम।
हमारी आवाजें बुलंद थी, आज वो दोषी करार दिया गया है। मैं माफी चाहूंगी अजान की वजह से।
अजान की वजह से वीडियो अभी जारी रहेगा, दो मिनट दें क्योंकि अभी अजान हो रही है।